किसान साथियों नमस्कार। किसान भाइयों, पौधे को तो बहुत सी प्रकार के पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, लेकिन जो है मुख्य फसल को जो मुख्य पोषक तत्व है वो NPK मतलब नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। इन तीन चीज़ों की जो है आपको हमेशा समय पर पूर्ति करना बहुत ही आवश्यक होता है, क्योंकि पौधे को जो तीन जो मुख्य पोषक तत्व है, नाइट्रोजन यानी कि यूरिया बोल सकते हैं, फास्फोरस यानी कि आप डीएपी या तो फिर एसएसपी बोल सकते हैं, और वहीं पोटास मतलब एमओपी या तो आप म्यूरेट ऑफ पोटास बोल सकते हैं। तो इन तीन पोषक तत्वों की बहुत आवश्यकता होती है। तो आज इस वीडियो में हम जो ये NPK है, इनके जो है पौधे को जब कब आवश्यकता पड़ती है, कब नहीं पड़ती है, इसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। इसी के साथ हम लोग ये भी जानेंगे कि जो नाइट्रोजन का जो है पौधे में कमी होती है तो उसकी शुरुआती लक्षण क्या होती है, वहीं फास्फोरस की शुरुआती जो लक्षण होती है पौधे में, इसके बारे में बात करेंगे। वहीं साथ ही में पोटेशियम की जब पौधे को कमी होती है तो उसकी लक्षण कैसे होती है, इसी के बारे में भी बात करेंगे। साथ ही में इसके उपचार और सरल उपाय के बारे में भी चर्चा करेंगे। किसान साथियों, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो क्या है, धान या गेहूं, इन सभी प्रकार अनाज वर्गीय फसल को और लगभग सभी फसलों को जो है पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, तो उसकी शुरुआती लक्षण के बारे में ही हम बात करेंगे। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले नाइट्रोजन के बारे में। किसान साथियों, अगर पौधे को नाइट्रोजन की कमी हो या तो फिर उसमें क्लोरोफिल बनना जो है कम हो जाता है, नहीं बन पाता, तो आप देख पा रहे हैं जो जैसे इस पत्ते के माध्यम से मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये देख पा रहे हैं, इसके जो नाइट्रोजन की पौधे को कमी होती है तो इसके जो है शुरुआती मतलब ऊपर साइड ऊपर साइड के जो पत्ते हैं वो भूरे होते जाते हैं और फिर ऐसे करके ऊपर साइड के पत्ते भूरे होते जाते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं पौधे में ऐसे ऊपर साइड के पत्ते जो है आपके भूरे होते जाते हैं और ये लक्षण आपको पौधे के जो है निचले पत्तों में देखने को मिलता है, ऊपरी पत्तों में देखने को नहीं मिलता, पुराने पत्तों में जो है देखने को मिलता है नाइट्रोजन की जो है कमी। और इस प्रकार से उसकी कमी का जो है लक्षण जो शुरुआती जो शुरुआती पत, जो निचले पत्ते के जो शुरुआती ऊपरी साइड रहता है, ये पत्ते जो है भूरे पड़ते जाते हैं और धीरे धीरे नीचे से जो है भूरे पड़ते पड़ते वो नीचे तक आ जाते हैं और पत्ते जो है ख़त्म हो जाता है। तो ये जो है नाइट्रोजन की शुरुआती लक्षण है। इसके बाद जो है हम बात करते हैं अगर हमारे पौधों को फास्फोरस की कमी हो जाए तो उसकी जो है लक्षण कैसा होता है। तो अगर हमारे पौधे को फास्फोरस की कमी हो जाए तो फास्फोरस की कमी में जो है उसकी जो शुरुआती लक्षण है वो हमारे पुराने पत्तों में देखने को मिलता है, जो नीचे के पत्ते हैं उसी में देखने को मिलता है। जैसे हमारे नाइट्रोजन की कमी में जिस प्रकार से पुराने पत्तों में नाइट्रोजन की कमी देखने को मिलता है, उसी प्रकार फास्फोरस की भी कमी जो है हमको निचले पत्तों में देखने को मिलता है। आप फास्फोरस की बात करें तो फास्फोरस में जो है पत्ता ऐसे छोटा रहता है, छोटा पड़ जाता है, पौधे का ग्रोथ नहीं होता फास्फोरस की कमी हो जाए तो। और इस तरह से लाल बैगनी या तो लाल भूरे टाइप का जो है धब्बा पड़ना पौधे में स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, इस प्रकार से पौधे में धब्बा पड़ना जो है स्टार्ट हो जाता है। यह है फास्फोरस की कमी का जो है शुरुआती लक्षण। अब उसी के बाद हम लोग पोटास यानी कि पोटेशियम की पौधे में जब कमी होती है तो उसकी शुरुआती लक्षण जैसे आपको इस पत्ते के हिसाब से देखने को मिलता है। जैसे पत्ते के जो साइड साइड है ये पूरे भूरे पड़ जाते हैं, ऐसे लगता है जैसे कि माचिस के तिल्ली से पूरे साइड साइड को धीरे धीरे जला दिया गया है। और फिर इसी प्रकार से आपको बीच में हरा और ऐसे साइड साइड में भूरे धब्बे जो है आप देख पा रहे हैं, दोनों पत्तों के बॉर्डर में जो है आपको भूरे धब्बे दिखाई देंगे। ये आपका पोटेशियम यानी कि पोटास की पौधे में कमी होती है, तो ये उसकी जो है शुरुआती लक्षण है। अब किसान साथियों, ये तो हो गया उसकी शुरुआती लक्षण के बारे में। अब हम बात करेंगे कि हम अपने पौधे में जो है नाइट्रोजन, फास्फोरस या पोटेशियम की जो है शुरुआती लक्षण जब हम जान गए हैं तो उसकी जो है उपचार कैसे कर सकें। किसान साथियों, नाइट्रोजन की जो है आप अगर पौधे को नाइट्रोजन की कमी हो तो उसका बार बार आप उसको उपचार कर सकते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन ऐसा है कि जैसे पौधे में आपका नाइट्रोजन की कमी दिखाई दी तो आप यूरिया डालें या तो फिर यूरिया के स्प्रे कर दें, दो से चार दिनों में जो है पौधे में क्लोरोफिल बनना स्टार्ट हो जाता है और जो है नाइट्रोजन की कमी पौधे पूर्ति कर लेती है। तो जो है यूरिया डाल के या तो फिर जब भी नाइट्रोजन की कमी दिखे पौधे में तो यूरिया या तो फिर यूरिया का स्प्रे करके भी आप उसका जो है उपचार कर सकते हैं, नाइट्रोजन की पूर्ति कर सकते हैं पौधे को। और वहीं पोटेशियम जो है फास्फोरस की बात करें तो फास्फोरस में एक ऐसा दिक्कत है कि आप फास्फोरस को, जैसे आपके पौधे में फास्फोरस की कमी दिखाई दे तो फास्फोरस की पूर्ति करना बहुत मुश्किल काम है। हाँ, चाहे तो आप जैसे जैसे डीएपी का छिड़काव करके या डीएपी को घोल बना के स्प्रे के द्वारा भी दे सकते हैं, लेकिन कुछ हद तक जो है उसकी संपूर्ण जो है पूरी पूरा नहीं कर सकते। अगर आपको इसकी पौधे में आपकी फसल चक्र में आपको फास्फोरस की कमी ना हो ऐसा चाहते हैं तो आप पौधे की बुआई के समय ही जो है आप डीएपी डाल दें या फिर एसएसपी का प्रयोग कर दें, तो लगभग जो है उसका कार्य जो है चार से छः महीने तक लगातार चलते रहता है और पौधे को फास्फोरस की कमी नहीं होती। अब बात करें पोटेशियम की कमी को पूरी कैसे करें, तो पोटेशियम की पूरी के लिए आपको म्यूरेट ऑफ पोटास यानी कि एमओपी का जो है प्रति एकड़ के हिसाब से 20 किलो छिड़काव करके जो है पोटास की कमी को पूरा कर सकते हैं। या तो आप NPK का भी प्रयोग कर सकते हैं, जैसे जीरो जीरो पचास या तो फिर जीरो बावन चौंतीस, ऐसे करके इसका स्प्रे के द्वारा भी उसकी पूर्ति की जा सकती है। तो किसान साथियों, यह है जो है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम की जो है कमी की शुरुआती लक्षण और, और उसका उपचार कैसे करें, इस पर जो है इस वीडियो को बनाया गया था। अगर वीडियो आपको सही ढंग से समझ में आया होगा जो मैं जो बताना चाह रहा हूँ, तो वीडियो को मेरा एक लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो में आपको ऐसी खेती बाड़ी से संबंधित नई नई जानकारी मिलती रहेगी। फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।